Welcome to UniqueclassesofDbg। देखिए हमारे पास Exercise 12 का ए है। ओके, इससे पिछले वाले वीडियो में जो है हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था, 1 से सॉल्व किया था एंड आपको 3 तक सॉल्व किए थे, तो 4 तो आपको सिमिलरली था तो इसीलिए सॉल्व नहीं किए थे। एंड आज जो है हम 5 से 5 का सॉल्व करेंगे। ये टाइप 1 है, ये क्या आपको टाइप 1 है, eigen values and eigen vectors of the following matrices. इसका आपको eigen value and eigen vector निकाला, फॉलोइंग Matrices मतलब और भी Matrices दिया होगा। देखिए इस प्रकार आगे हमारे पास ये Matrices है, ये आपको टाइप 2 है। ये क्या है, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4, मतलब आपको एक टाइप करके दिया हुआ, टाइप 4, टाइप 5 इस तरीके से दिया हुआ है। तो चलिए हम इसको, इसका जो है क्वेश्चन सॉल्व करते पहले 5। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5 है, तो इस प्रकार दिया हुआ है। इसे हमने मान लिया लेट ए बराबर इतना, ये हम ए बराबर इतना मान चुके हैं, तो ए बराबर तो हम मान चुके हैं। एंड यहाँ पर the characteristic equation of A is A minus lambda I. देखिए यहाँ पर जो है आपको जो है स्टेप बाय स्टेप भी इसे सॉल्व कर सकते हैं, विदाउट स्टेप बाय स्टेप भी सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं स्टेप 1, लेकिन हम बिना स्टेप का ही सॉल्व कर रहे हैं। आप इसे ध्यान से देखिए, क्वेश्चन में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा, बोले तो आंसर में बिल्कुल आसानी से आप प्रत्येक क्वेश्चन इसका सॉल्व कर पाएंगे। इसीलिए पहला क्वेश्चन आप इसका देखिए 5 है ये, इसे अच्छे से देखिए। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन ऑफ ए, हम इसका क्या करते हैं, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालते हैं। इक्वेशन निकालने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, ए माइनस लेमडा आई रखना ही है। यहाँ पर आपको डिटर्मिनेंट लगा देना, मैट्रिक्स निकालना हो तो आपको मैट्रिक्स के फॉर्म में, इक्वेशन निकालना हो तो आपको डिटर्मिनेंट लगाना होगा। तो हम डायरेक्टली यहाँ पर काम कर रहे हैं डिटर्मिनेंट लगा, ये डिटर्मिनेंट है। ओके, तो हमने इसका डिटर्मिनेंट लगा दिया लेमडा आई, तो लेमडा यहाँ पर कुछ नहीं करना, तो ये आपको डायगोनल है ना, तो यहाँ पर आपको 1 minus lambda, 2 minus lambda, 3 minus lambda. Okay, तो यहाँ तक दिक्कत नहीं होना चाहिए। एंड अब देखिए यहाँ पर एक आपको ट्रिक, इस तरीके से भी आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर से हम आपको दो मेथड, मेथड बताएंगे, कितना, 2, आपको दो तरीका यहाँ से हम बताएंगे। तो अब देखिए, तो पहला तो आपको इस तरीके से बना सकते हैं, तो मैं ये आपको समझा दूं कैसे। लेमडा का power 3 minus S one lambda square plus S two lambda minus determinant of A बराबर 0। तो ये इस फॉर्म पर भी लाकर आप सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा मेथड बताएंगे तो वो भी आप देखिएगा ध्यान से। यहाँ पर एस वन बराबर, एस वन हमारा क्या है, आपको पता है एस वन क्या होता है। तो देखिए हम एस वन के बारे में हमको बताएंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो एस वन के बारे में मैं बता दूं, यहाँ पर देखिए A one one, A two two, A three three. तो ए वन वन क्या होता है, तो देखिए ये तो आपको तो आपको ए माइनस लेमडा आई है। यहाँ पर देखिए A one one, A two two, A three three. तो यहाँ पर देखिए हमारे पास तो ऐसा है। अब यहाँ पर करना क्या, देखिए हम मैं बता दूं, इसको एस वन को हम लैंग्वेज में लिखे तो क्या लिखेंगे एस वन को, तो आप एस वन को लिख सकते हैं सम ऑफ डायगोनल, क्या लिख सकते हैं, डायगोनल, ओके, एलिमेंट्स, क्या एलिमेंट्स। एंड यहाँ पर देखिए मैं आपको बता दूं सम ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स, देखिए हमारा ये जो डायगोनल है ना, इसका आपको क्या लेना है, सम लेना है। तो हमने लिया सम, सम बोले तो जोड़ होता है वन टू थ्री, देखिए वन टू थ्री है ना, वन टू थ्री सबको हमने जोड़ में लिख दिया, तो हमारा सिक्स आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। एस टू हमारा है, एस टू क्या होता है मैं आपको बता दूं, लैंग्वेज में पहले बता दूं, आपको समझ में आएगा। अच्छा, एस टू होता है सम ऑफ डायगोनल एंड यहाँ पर हम इसकी बात करें तो यह आपको होता है माइनर्स। देखिए सम ऑफ डायगोनल माइनर्स, यहाँ पर जो होता है यह हमारा क्या है, डायगोनल है, इसका हमको माइनर निकालना। माइनर तो जानते हैं ना, कोफैक्टर माइनर, तो कोफैक्टर नहीं लेना, माइनर लेना है यहाँ पर, माइनर। तो चलिए हम इसका माइनर निकालते हैं, तो माइनर टू टू वन थ्री, देखिए माइनर कैसे निकालते हैं, ये हमको वन लिए ना, तो ये, ये डिलीट टू टू वन थ्री, इसका लेंगे तो ये और ये delete, one two minus one three ये लिए तो ये और ये डिलीट, वन वन जीरो टू। अब यहाँ पर जो है हमने ले लिया, सबको जोड़ में लिखना है, सम निकाला है, sum of diagonal of minors. यहाँ पर देखिए आपको इन दोनों का आपको डिटर्मिनेंट तोड़ के लिख दिए, ये इसका भी डिटर्मिनेंट तोड़ के, इसका भी डिटर्मिनेंट तोड़ के, तो ये आपको ग्यारह आ चुका है। एस टू डिटर्मिनेंट हमने निकाल दिया, तो डिटर्मिनेंट तो आप जानते हैं इसका डिटर्मिनेंट कैसे निकाला जाता है। वन को लिए तो ये क्लोज, जीरो लिए तो ये आपको ये क्लोज, अब माइनस वन लिए तो ये और ये क्लोज, सॉरी माइनस वन है ना, तो ये और ये क्लोज। तो आपको इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ से हमने डिटर्मिनेंट सिक्स निकाल लिया। अब देखिए ये चीज़ ग्यारह सिक्स एंड सिक्स इसमें हमने पुट कर दिया, लेमडा का पावर थ्री है ना, तो एस वन के जगह पर, एस टू के जगह पर, डिटर्मिनेंट की जगह पर, चलिए हमने पुट कर दिया, तो हमको करेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो आ चुका है लेमडा का power three minus six lambda square plus ग्यारह लेमडा माइनस सिक्स। देखिए पुट कर दिए तो यहाँ पर आपको माइनस सिक्स तो आ चुका है, लेकिन आपको इक्वल टू जीरो देना भूल गए थे, तो इक्वल टू जीरो, क्योंकि जीरो है ना बराबर में, तो जीरो। ओके चलिए इसमें आपको आगे करना क्या है जो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए अभी हम जो है अभी हम जो है इसका आपको दूसरा मेथड बताना भूल गए थे, तो हम इसको आपको दूसरा मेथड इसका बता दूं, वो आसान लगे तो वो भी बना लीजिएगा, नहीं तो ये बना लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन मैं बता देता हूं आपके नॉलेज के लिए। तो देखिए दूसरा मेथड इस प्रकार है, ए माइनस लेमडा आई तो इसमें भी निकालना, सेम काम यहाँ तक करना है, यहाँ तक तो दोनों में सेम काम है। एंड इसमें आपको करना क्या, इसका डिटर्मिनेंट तोड़ना है, क्या करना है, डिटर्मिनेंट तोड़ना, वन माइनस लेमडा आई, तो हमने इसका डिटर्मिनेंट तोड़ा, ये लिया तो ये डिलीट, एंड जीरो तो लेना ही नहीं क्योंकि जीरो से सब जीरो हो जाता है, माइनस वन लिया तो ये दोनों डिलीट, डिटर्मिनेंट तोड़ दिया। डिटर्मिनेंट तोड़ने के बाद इस तरीके का आपको मतलब मल्टीप्लाई, जैसे मल्टीप्लाई होता है जोड़ घटाव है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, ये आपको कर देना। यहाँ तक आप जब करिएगा तो इसको आप सॉल्व करिएगा, सॉल्व करते आपको यहाँ तक तो आना ही है, हम सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ, ओके, कैलकुलेशन आपको ही करना है। एंड यहाँ पर देखिए माइनस लेमडा का पावर थ्री और सिक्स लेमडा स्क्वायर माइनस ग्यारह लेमडा प्लस सिक्स बराबर जीरो, तो लेमडा का power three minus six lambda square plus ग्यारह लेमडा माइनस सिक्स, तो ये भी आपको इतना आ चुका है जितना आप पहले निकाले थे, मतलब ये आपको डिटर्मिनेंट तोड़ के किए, वो आपको जो है एक फॉर्मूला था उसके अनुसार आपने कर दिया। ओके, तो दोनों का आपको इक्वेशन, लेकिन दोनों का सेम आएगा।
इक्वेशन दोनों का सेम आएगा, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, दोनों का इक्वेशन आपको सेम है। यहाँ से जो दोनों का काम करेंगे वो इंपॉर्टेंट है, वो आप ध्यान से देखिए। तो एंड यहाँ पर देखिए, तो अब यहाँ पर जो ये आगे कैसे इसका मान निकाले, मान बोले तो लेमडा का रूट कैसे निकालेंगे, तो रूट निकालने का बहुत बेहतर तरीका, बहुत अच्छा तरीका है। देखिए मैं बता दूं आपको, दिक्कत नहीं होगा। एक मेथड का नाम जानते हैं, हिट एंड ट्रायल मेथड, ठीक है ना। ये कभी पढ़े होंगे, नहीं पढ़े तो आज देख लीजिए। हिट एंड ट्रायल मेथड, इससे के द्वारा क्या होता है मैं बता दूं आपको। लेमडा का मान जो है ना पुट करते हैं, क्या पुट करेंगे, जीरो पहले पुट करके देखते हैं, तो जीरो से तो कोई इफेक्टेड ही नहीं है, माइनस सिक्स है, माइनस सिक्स आ जाएगा तो कोई इफेक्ट नहीं है। ओके, वन पुट करके देखते हैं, minus one plus two minus two minus three plus three minus four plus one, मतलब क्या, मतलब बोले तो हम मान रख रख के चेक करेंगे, क्या कोई ऐसा टाइम आता है जो ये आपको जीरो हो जाए। हाँ, एक टाइम आया लेमडा का मान वन जो है ये सेटिस्फाई कर गया, बोले तो जीरो कर गया। तो यहाँ पर देखिए lambda minus one is a factor, जब इसको सेटिस्फाई ये आपको लेमडा का मान वन करता है तो ये इसका आपको क्या होगा, फैक्टर होगा। तो यहाँ पर आपको जो इसका फैक्टर होगा lambda minus one is a factor, बोले तो ये आपको लेमडा बराबर वन एक रूट है इसका, किसका, इसका आपको क्या ये रूट है। ओके, जब ये रूट है तो एक रूट पता हो गया हमको, दो रूट क्यों है ना, तो दो रूट तो और पता करना, तो दो रूट पता करने के लिए बहुत अच्छा तरीका है। यहाँ पर भी हम दो तरीका बताएंगे। ओके, तो फिलहाल आपको दो तरीका से अच्छा है कि ये वाला तरीका आप देखिए, ये बहुत बेहतर है, इससे आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हो। ओके, वहाँ पर जो है देखिए four other roots, four other roots, तो यहाँ पर देखिए एक मेथड बाई साइंथेटिक डिविएशन, ये मेथड आप पढ़े होंगे, ठीक है ना, तो नहीं पढ़े तो अभी देख लीजिए कैसे क्या सॉल्व करना है। Lambda minus one is a factor, one ले लिए क्योंकि वन जो है आपको इसका क्या है, आपको फैक्टर है, तो वन हम ले लेंगे। ओके, जो भी फैक्टर हो पहला वाला तो वो ले लेंगे। ये देखिए ये one minus six eleven minus six, ये कहाँ से आ गया, तो ये आपको देखिए इक्वेशन वन, कोफिशिएंट लेना है, coefficient minus plus one minus six ग्यारह माइनस सिक्स ले लिए हमने। अब देखिए यहाँ पर ये वन है ना, इसको आपको ऐसा ही लिख देना, वन का वन, कोई दिक्कत नहीं है। अब इस चीज़ को इससे मल्टीप्लाई करिए, वन इकाई वन, तो यहाँ पे नहीं लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर आपको जोड़ेंगे तो माइनस फाइव आ जाएगा। अब इस चीज़ को इससे मल्टीप्लाई करिए, माइनस फाइव, इन दोनों को जोड़ के यहाँ लिख दीजिए, वन को फिर सिक्स से मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पर लिखिए, इन दोनों को जोड़ दीजिए तो यहाँ पर जीरो। यदि यहाँ पर आपको जीरो आ जाता है तो आपको साइंथेटिक डिवीजन जो अभी यहाँ पर यूज कर रहे हैं वो आपको ठीक है, यदि ऐसा नहीं होता तो ये आपको रॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ पर जीरो आना कंपलसरी है यहाँ पर। ओके, तो हमारा तो अब देख लीजिए तो इस प्रकार हमारा आ चुका है। अब यहाँ पर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोले तो क्वाड्रेटिक फॉर्म में अब इसको लिखेंगे, देखिए कैसे।
ये lambda square minus five lambda plus six. अब यहाँ पर देखिए इक्वल टू जीरो कर दिए, तो यहाँ पर आप डायरेक्टली यहाँ पर इक्वल टू जीरो नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपको जो है आपके पास कितना निकला है, इतना निकला हुआ है। तो यहाँ पर आप इस तरीके से भी काम कर सकते हैं। देखिए lambda square minus five lambda plus six आपको यहाँ से आ चुका है, इसका इक्वेशन कितना आया, इतना आया। एंड मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि हमारे पास देखिए लेमडा का power three minus six lambda square plus ग्यारह लेमडा माइनस सिक्स, तो यहाँ पर आपको लिखना होगा पहले लेमडा का power three minus six lambda and आपको जो है प्लस ग्यारह लेमडा, आप सिक्स लेमडा स्क्वायर प्लस ग्यारह लेमडा एंड माइनस सिक्स, है ना, हमारा ये इक्वेशन है। तो यहाँ पर इस इक्वेशन बराबर जीरो है ना, इस इक्वेशन बराबर जीरो। तो अभी पहला रूट हमका इसका निकला लेमडा माइनस वन। ध्यान से देखिएगा ये प्रोसेस में तो दिक्कत हो जाएगा, लेकिन अभी हम जो बता रहे हैं वो देखिए लेमडा माइनस वन एंड यहाँ पर ये वाला भी निकला ना, इसका ये अभी निकाले क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो ये दोनों आपको ऐसे लिखना है lambda square minus five lambda plus six. तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, दोनों को लिख लिए इतना बराबर इतना, क्योंकि इसको तोड़े तो इतना आया ना, तो इन दोनों को फिर मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस हमको इतना ही मिल जाएगा। अब इसके अनुसार यदि हम चले इसके अनुसार तो देखिए, तो अब यहाँ पर देखिए इतना बराबर जीरो है, देखिए अकॉर्डिंग टू देखिए यहाँ पर इक्वेशन इतना बराबर जीरो है, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, यदि lambda minus one and lambda square, lambda square minus five lambda plus six, इसका आप गुणनखंड तोड़िएगा तो आपको आ जाएगा लेमडा माइनस टू। देखिए हम यहाँ पर तोड़े हुए हैं, ये देखिए तोड़े हुए हैं lambda minus two lambda minus three. अब यहाँ पर बराबर जीरो कर दीजिए, क्यों, क्योंकि इतना बराबर जीरो है, हम यहाँ पे डायरेक्टली कर देते, इसीलिए हम यहाँ पर आपको सॉल्व करके बता चुके हैं। तो लेमडा का मान यहाँ से वन निकल कर आया, टू निकल कर आ गया, थ्री निकल कर आ गया, ठीक है। तो ये जो निकल कर आया इसका नाम देते हैं हम लोग आइजन वैल्यू। तो Eigen values जो होता है वो क्या है, तो ये, तो Eigen values का जो मान आया one two three and four eigen vector निकालते हैं। तो यहाँ पर जो हम Eigen vector जो निकालेंगे तो कैसे, तो वो देखिए, वेन जब लेमडा बराबर वन हो, जब लेमडा बराबर वन हो, क्योंकि तीन हमका निकला था, लेमडा का मान वन टू एंड थ्री, तीन को निकला था ना, तो इसको हम lambda one lambda two lambda three भी ले सकते हैं। नहीं भी लिए तो दिक्कत नहीं है, ओके, नहीं लिए फिर भी दिक्कत नहीं है। अब देखिए लेमडा का मान यदि वन लेकर चलते हैं तो इक्वेशन भी A minus lambda I x one, x one ले लिए कि ताकि कंफ्यूजन न हो, एक्स वन बोले तो एक्स वन का मान होगा एक्स वाई जेड ही, कोई नया चीज़ नहीं है। यहाँ पर लेमडा की जगह पर वन रख दिया तो आई तो होगा ही, तो यहाँ पर A minus I into x one, तो आई का मान तो आप तो जानते हैं one zero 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 one zero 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 one, X Y Z बराबर जीरो, इस पर बैठा दिए। ए का मान तो आप जानते हैं जो हमारा क्वेश्चन ही है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने इसको इससे घटा दिया, वन माइनस वन जीरो, ये तो जीरो तो इफेक्टेड नहीं पड़ेगा, दो में से एक गया तो एक, तीन में से एक गया तो दो।
अब इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई जैसे करते ये जीरो, इससे ये जीरो, इससे यहाँ पर, तो यहाँ पर इक्वेशन वन निकल के आया, टू निकल कर आया, थ्री निकल कर आ गया। And it is a homogeneous system. तो ये होमोजीनियस दिखने से लग रहा है homogeneous system, system has infinite many solution. यहाँ पर लिखा हुआ system has infinite many solution. क्यों, मैं बता दूँ आपको कि ये जो सिस्टम जो है इन्फिनाइट मेनी सॉल्यूशन, इसका आप डिटर्मिनेंट निकालिएगा ना तो देखिएगा आपको जीरो आ जाएगा। ओके, तो आपको तो सिस्टम तो आपको समझ में आ जाएगा इन्फिनाइट मेनी सॉल्यूशन। यहाँ पर आपको होमोजेनियस भी है इससे भी। एंड यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लेट y बराबर टी, हमने यहाँ पर क्या किया, y बराबर टी बोले तो y की जगह पर हमने टी मान लिया, y की जगह पर टी मान लिया। एंड यहाँ पर देखिए माइनस जेड बराबर जीरो था, मतलब जेड का मान तो जीरो निकला ही हुआ है, तो यहाँ पर जेड का मान निकालने की जरूरत ही नहीं है। एंड यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो इक्वेशन टू है इसमें हमने पुट कर दिया, x plus Y plus Z था तो एक्स वाई की जगह पर टी, जेड की जगह पर जीरो, तो एक्स का मान माइनस टी आ चुका है। एक्स वन बराबर एक्स वाई जेड बराबर माइनस टी, टी जीरो। हाई, अब यहाँ पर देखिए ये तो टी जो आ गया, टी जो हमारा क्या है माना हुआ है, माना हुआ। ओके, तो यहाँ पर हमको जो लेना टी को छोड़कर ही लेना, टी को छोड़ कर लेना है। Hence eigen vector is a minus one one zero. Okay, minus one one zero. तो ये आपको लेमडा का मान जब वन रखे तो अब लेमडा का मान टू रखेंगे, थ्री रखेंगे, दोनों रख के सॉल्व करते हैं। वेन जब लेमडा का मान हम टू लेकर चलते हैं, कितना टू, तो देखिए क्या आता है, A minus two I X two बराबर जीरो, ये तो आपको होगा ही। ओके, एंड आगे आपको इसमें क्या करना है, ए का मान पुट कर देना है, जो हमने पुट कर दिया टू आई है ना, तो यहाँ पर आपको टू आई में करना क्या है कि आपको ले लेना two zero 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 two zero, तो ये तो सिंपल है। यहाँ पर एक्स टू की जगह पर एक्स वाई जेड बराबर जीरो लिखना ही है, घटा दीजिए, तो घटाने के बाद इस तरीके का फॉर्म आ चुका है। यहाँ पर देखिए इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो हमारा ऐसा आ जाएगा। एंड यहाँ पर हमारा इस तरीके से आ चुका है। यहाँ पर जेड की जगह पर हमने टी मान लिया तो एक्स का मान माइनस टी आ गया। वो अब ये जो इक्वेशन थर्ड में हमने इसको रख दिया तो टू माइनस टी, क्योंकि एक्स की जगह पर माइनस टी आ गया ना, तो इसलिए minus T two Y, Y की जगह पर हम कितना रखेंगे, वाई की जगह पर देखिए ना क्या निकाले अभी, तो सॉरी वाई का तो मान ही निकालना है, जेड का मान निकाल चुके टी, तो टी रख दिया। एंड हमारा आ चुका है minus two T plus two Y plus T, तो आपको माइनस टू टी में से एक टी गया तो माइनस टी, तो आपको इधर आगे प्लस टी, तो वाई का मान टी बाई टू। ओके, तो यहाँ से हम इसको आइजन वेक्टर की बात करें तो, तो आ चुका हमारा minus T, T by two T, T माना हुआ इसीलिए टी को हम हटा देंगे, minus one, one by two और वन, ठीक है ना, ये आ चुका। आंसर ना मिले तो टेंशन नहीं लेना। वेन जब लेमडा का मान थ्री हो जाए, लेमडा का मान थ्री हो जाए तो थ्री का हो जाए क्या, लेमडा का मान थ्री आया हुआ है, A minus three I into X three बराबर जीरो, तो हम तो इसको भी तोड़ के निकाला तो इतना बराबर जीरो, तो यहाँ पर देखिए इसको घटा दिया, जैसे घटाया जाता है एक में से तीन गया तो माइनस दो, दो में से तीन गया तो माइनस वन, और दो में से तीन में से तीन गया तो जीरो, तो यहाँ तक आ चुका है इक्वेशन वन टू थ्री आ चुका है। देखिए यहाँ पर इक्वेशन हम जो है थ्री से चले तो थ्री हमारा ये रहा। ओके, यहाँ पर एक्स के बराबर टी तो माने हुए, एक्स बराबर टी मान लिए, तो यहाँ पर इक्वेशन थ्री से आ गया तो two X plus two Y बराबर जीरो था, एक्स के जगह पर टी, तो टू वाई बराबर माइनस टू टी, वाई का मान माइनस टी। एंड यहाँ पर इक्वेशन टू से आ जाए, टू हमारा देखिए ना ये है, अब यहाँ पर हमने टू से आ गया तो टी प्लस टी, क्योंकि टी का मान देखो वाई का मान भी माइनस टी, एक्स का मान भी टी, तो यहाँ पर T plus T plus Z, तो हमारा आ चुका है यहाँ पर जेड बराबर इतना, तो यहाँ पर आपको ये तो टू टी हो गया, जेड का मान minus two T, one minus one minus two eigen vector निकल कर आ गया, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव था, तो आपको इसमें काफ़ी डिटेल से समझाना पड़ा, तो इसलिए इसमें आपको काफ़ी टाइम लगा, लेकिन अगला क्वेश्चन में थोड़ा शॉर्ट करके बताएंगे, तो इसलिए आपको क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा।